Hello everyone, this is Shweta Pandey. Welcome to Step Up Academy. So students, आज के सेशन में हम क्या डिस्कस करने वाले हैं, क्यों डिस्कस करने वाले हैं, सब आप जानते होंगे। मुझे देख के आप समझ जाते होंगे कि हाँ ठीक है, Political Science पढ़ने वाले हैं आज हम। तो Political Science तो हम पढ़ेंगे ही, या तो क्लास 11 पढ़ेंगे या क्लास 12 पढ़ेंगे, ठीक है, दोनों में से कोई एक पढ़ेंगे, ये आपको पहले ही पता चल जाता होगा। तो बात ये है कि इन सब चीज़ों से पहले ये है कि एग्ज़ाम्स आने वाले हैं, ठीक है, एग्ज़ाम्स की चल रही हैं टेंशन्स। अच्छा, टेंशन ये चल रही है कि अरे यार ये पढ़ लिया है, इसका भी रिवीजन करना है, जो नहीं पढ़ा है वो पढ़ के फिर रिवीजन करना है, ठीक है। तो ऐसे ही टेंशन्स में रहोगे ना तो बहुत सारी चीज़ें ना नहीं हो पाती हैं कंप्लीट सिलेबस से रिलेटेड। तो इसलिए ध्यान ये रखो कि 24 घंटे मत पढ़ो, ना ही दिन भर बैठ के कॉपी किताब लेके ऐसे बुक्स वगैरह लेके पढ़ते रहो, ऐसा कुछ नहीं करना है। जितनी देर पढ़ो अच्छा पढ़ो, बेस्ट पढ़ो, प्रोडक्टिव पढ़ो। मतलब ये है कि अगर आप लोग 1 आवर भी पढ़ रहे हो ना, तो 1 आवर भी इतना अच्छी तरीके से पढ़ो, कंपैरिजन वाइज जो 8 टू 10 आवर्स पढ़ रहे हैं वो भी उतना ही पढ़ पाएंगे जितना आप 1 आवर में पढ़ लोगे। उसका रीज़न ये है, कहीं ना कहीं अब 8 से 10 घंटे जो बंदा दे रहा है वो इतना कम तो नहीं पढ़ेगा, बट ये है कि जितना आप पढ़ेंगे वो आपके लिए प्रोडक्टिव होगा, ठीक है। तो इसलिए कुछ भी इतनी टेंशन में आके इस तरीके से ना पढ़ें कि सब कुछ भूल जाएं। वैसे भूलेंगे नहीं, ठीक है, तो डरना मत। बात बस इतनी सी है कि जितनी देर पढ़ रहे हो, 1 घंटे भी पढ़ रहे हो, तो ऐसा पढ़ो कि हाँ आज मैंने ये टॉपिक कंप्लीट कर लिया है, अब एग्ज़ाम के लिए मेरा ये टॉपिक कंप्लीट है। अब अगर आप सोच लो कि मुझे तो 10 टॉपिक करने हैं आज, अब 10 टॉपिक करने के चक्कर में आपने क्या किया, स्टार्ट तो किया बट एक भी टॉपिक कंप्लीट नहीं हो पाया, तो ऐसा काम ना करो, आराम से पढ़ो, भले ही एक टॉपिक पढ़ो बट बेहतरीन तरी-, तरीके से पढ़ो, टेंशन मत लो, जो भी होगा देख लेंगे, आराम से भी तो सुनते जाओ, इसलिए कि नॉलेज गेन कर रहे हो, ठीक है। अगर आप मुझे सुन रहे हो तो ये सोच के सुनो कि हमें सिर्फ एक नॉलेज गेन करना है, क्वेश्चन आंसर्स लिखना इतना बड़ा टास्क नहीं है। एक बार चैप्टर समझ में आ गया ना, फिर आपको आंसर लिखने से कोई नहीं रोक, रोक सकता। मतलब कि रोक सकता <laughs> का मतलब ये है कि फिर आपको सब चीज़ पता है ना। अगर हम जो भी आज, अ, टॉपिक पढ़ने वाले हैं, अगर आपने इसे ध्यान से सुन लिया कि हम इसमें क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, क्यों पढ़ने वाले हैं और सब कुछ पढ़ लिया, तो फिर आप बताइए कोई भी क्वेश्चन आ जाए आप क्यों नहीं लिख पाओगे, ठीक है। ये हो गई आपकी तरफ की बात। अब मैं अपनी बात अगर करूं तो जो हम चैप्टर स्टार्ट करेंगे तो उसको इतना अच्छी तरीके से मैं आपको रिवाइज कराऊंगी कि फिर आपको ये चैप्टर बार-बार उठाने की ज़रूरत वैसे तो नहीं पड़ेगी, बट स्टिल रिवीजन करते जाइए। अगर रिवीजन अच्छे से करेंगे तो टॉपिक कंप्लीट होते जाएंगे। टेंशन ना लें, ये बिल्कुल भी ना सोचें कि जितने चैप्टर हैं सब कवर करने हैं, ऐसा नहीं हो सकता है, क्योंकि देखो इतना सारा पढ़ोगे खिचड़ी पक जाएगी दिमाग में और फिर सोचते रहोगे अरे इसमें ये पढ़ा था, उसमें ये पढ़ा था, क्या क्या पढ़ा था, कुछ याद नहीं रहता। आराम आराम से पढ़ो, ध्यान से सुनो, और फिर बहुत अच्छी तरीके से एग्ज़ाम में परफॉर्म करो, ठीक है। तो हो गई बातें, अब स्टार्ट करते हैं। आज के सेशन में हम देखने जा रहे हैं class 12th political science का chapter number 6, that is environment and natural resources, resources, ठीक है। तो ये न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग है, चैप्टर का नाम है और चैप्टर का नंबर है। तो स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हम एक ओवरव्यू लेंगे, इसमें हम देखेंगे कि एक्चुअल में हम चैप्टर में क्या देखने वाले हैं, क्या समझने वाले हैं। ये चैप्टर एग्जामिन करता है दो चीज़ों को। पहला तो growing significance of environmental as well as resource issues in world politics, इन दो चीज़ों को ये एग्जामिन करता है चैप्टर, ठीक है, क्लियर हुआ। और ये एनालाइज करता है कंपैरेटिव पर्सपेक्टिव कुछ इंपॉर्टेंट एनवायरमेंटल मूवमेंट्स का, जो किसके अगेंस्ट में हुए थे, against the backdrop of the rising profile of environmentalism, और कब से, 1960s से ऑनवर्ड्स, ठीक है। अब और अगर हम आगे देखें तो यहाँ पे notions of common property resources और ग्लोबल कॉमन्स को असेस्ड किया गया है। हम डिस्कस करेंगे इंडिया के क्या स्टैंड रहे हैं रिसेंट एनवायरमेंटल इश्यूज में या डिबेट्स में, क्लियर हुआ। और देखो next follows a brief account of the geopolitics of resource competition. Geopolitics में वर्ल्ड लेवल पे मतलब यहाँ पे ये है कि जो रिसोर्सेज का कंपटीशन है वो यहाँ पे एक ब्रीफ अकाउंटिंग में दिया गया है। और ये इसे हम कंक्लूड कैसे करेंगे, कुछ इंडिजीनियस पीपल्स की वॉइसेस और कंसर्न्स को देख के जो कि कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड पॉलिटिक्स की मार्जिन से हैं, ठीक है। अब कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड पॉलिटिक्स से ही रिलेटेड हैं सारे चैप्टर, तो इन्हें रिलेट तो करना ही पड़ेगा इससे, ठीक है। तो रिलेट करके पढ़ेंगे, ज़्यादा कुछ नहीं है। Political science में एक चीज़ बहुत अच्छी पता क्या है कि आप जो अपने सोसाइटी में देख रहे हो ना, सोसाइटी नहीं अगर घर में ही देख रहे हो ना जो चीज़ें, उसको हमें बहुत बड़े लेवल पे समझना है। ऐसे समझ लो वर्ल्ड लेवल पे समझना है। इस तरीके से समझोगे तो इजी हो जाएगा ये सब्जेक्ट आपके लिए। एक चीज़ याद रखो, बहुत नॉर्मल नॉर्मल और जनरल एग्जाम्पल्स के थ्रू समझो। जितना ज़्यादा रिलेट करोगे एग्जाम्पल्स से Political Science को, उतना बेहतरीन तरीके से आप लोग एग्ज़ाम में परफॉर्म कर पाओगे, ठीक है। क्योंकि रट्टाफिकेशन याद नहीं रहता है। रट्टाफिकेशन का मतलब यहाँ पे ये है कि जो हम रट लेते हैं ना वो याद नहीं रहता है। याद रहते हैं ये छोटे-छोटे एग्जाम्पल्स जो हम अभी पढ़ेंगे चैप्टर को रिलेट करके, और फिर वहाँ आप एक स्टैंडर्ड फॉर्म में अपने आंसर्स को प्रेजेंट कर पाओगे।
अब बात आती है environmental concerns कैसे हैं ग्लोबल पॉलिटिक्स में। इससे पहले अगर हम बात करें कि इस बुक में हमने क्या डिस्कस किया है, तो वर्ल्ड पॉलिटिक्स के बारे में डिस्कस किया है फेयरली लिमिटेड सेंस में, ठीक है। जैसे कि वॉर्स और ट्रीटीज़ कौन सी कौन सी है, स्टेट पावर का राइज और डिक्लाइन कैसे होता है, क्या रिलेशनशिप है गवर्नमेंट में जो रिप्रेजेंट करती है अपनी कंट्री को इंटरनेशनल अरेना में, और क्या रोल है इंटरनेशनल इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस का, ठीक है। इन सारी चीज़ों को हमने कहीं ना कहीं तक डिस्कस किया है। इस चैप्टर में हमने एक्सपेंड किया है वर्ल्ड पॉलिटिक्स का स्कोप, कौन सी इश्यूज को इंक्लूड करने के लिए, लाइक पॉवर्टी एंड एपिडेमिक्स, ठीक है। That may not have been a very difficult step to step to take, for we all think that governments are responsible for controlling these. यहाँ पे ये कह रहे हैं ये बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट स्टेप नहीं है, क्योंकि जितनी भी गवर्नमेंट होती हैं वही रिस्पॉन्सिबल होती हैं ये सारी चीज़ों को कंट्रोल करने के लिए। इस सेंस में they fall within the scope of world politics. Now consider some issues. अब कुछ कंसिडर करने हमें issues. Do you, do you think they fall within the scope of contemporary world politics? क्या पॉवर्टी जो हमने देखा या फिर एपिडेमिक्स है, ये फॉल करते हैं कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड पॉलिटिक्स में? और around the Aral Sea, Aral Sea के अगर आसपास की बात करें तो बहुत से लोग रहते हैं जो रहते थे उन्होंने अपने घरों को छोड़ दिया। They leave, they have, people have had to leave their homes, क्योंकि जो टॉक्सिक वाटर्स था वो टोटली डिस्ट्रॉय कर रहा था फिशिंग इंडस्ट्री को। ऐसे समझो कि ये अराल सी है, ठीक है। अब यहाँ पे बहुत सारे घर बने हुए हैं, घर बना लेते हैं, वैसे शायद ऐसे तो होते नहीं होंगे बट फिर भी बना के देख लेते हैं, ठीक है। ऐसे समझो। अब यहाँ पे आसपास लोग रह रहे हैं अराल सी के पास। हुआ क्या, यहाँ पे आ गया टॉ-, मतलब ये कैसा हो गया, वाटर टॉक्सिक वाटर हो गया, समझो, हैव टोटली। और यहाँ पे ये क्या वर्क करते थे, फिशिंग इंडस्ट्री का, और इस तरीके से इनका ये वर्क कैसा हो गया, डिस्ट्रॉय हो गया। और इस कारण से इन्हें ये घर को क्या, मतलब इनको अपने घरों को क्या करना पड़ा, छोड़ना पड़ा, लीव करना पड़ा और यहाँ से जाना पड़ा, ठीक है। जो शिपिंग इंडस्ट्री और ऑल रिलेटेड एक्टिविटीज़ हैं वो क्या हो गई यहाँ पे, कोलैप्स्ड हो गई। राइजिंग कॉन्सेंट्रेशन, जिस तरीके से सॉल्ट का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ रहा है, soil have caused low crop yields, और इसकी वजह से सॉइल क्या, मतलब क्या कॉज हो गया यहाँ पे कि जो, अ, यील्डेड क्रॉप्स हैं वो कैसी हो गई, लो क्रॉप यील्ड्स हो जाती हैं।
Numerous studies have been conducted. अब यहाँ पे बहुत सारी स्टडीज़ की गई। इनफैक्ट जो लो, लोकल्स जो, जोक हैं क्या है कि अगर that if everyone who would come to study the Aral had brought a bucket of water, the sea would be full by now. मतलब यहाँ पे एक जोक चलते हैं कि कोई अगर अराल स्टडी, अराल सी पे स्टडी करने भी आ रहा है तो उसे क्या लेके आना पड़ेगा, एक बकेट ऑफ वाटर, और क्या होगा, the sea would be full by now. अब इस चीज़ को समझने के लिए थ्रू आउट द वर्ल्ड जो कल्टीवेबल एरिया है barely expanding any more and a substantial portion of existing agricultural land losing, losing fertility. Grasslands have been overgrazed and fisheries over harvested. मतलब यहाँ पे कह रहे हैं पूरे वर्ल्ड में जो कल्टीवे, कल्टीवेबल एरिया है ये बेयरली कैसा है, एक्सपेंडिंग एनी मोर, और जो सब्सटेंशियल पोर्शन है एग्जिस्टिंग एग्रीकल्चरल लैंड का वो भी अपनी फर्टिलिटी कहीं ना कहीं तक खो रहा है। ग्रासलैंड ओवरग्रेज्ड हो गए हैं और फिशरीज क्या हो गई हैं, ओवर हार्वेस्टेड। वाटर बॉडीज सबसे ज़्यादा सफर्ड करती हैं एक्सटेंसिव डिप्लीशन और पॉल्यूशन सीवियरली, ये रिस्ट्रिक्ट कर देते हैं फूड प्रोडक्शन को। ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट के अकॉर्डिंग जो कि 2016 में आई थी, तो United Nations Development Programme that is UNDP ने क्या यहाँ पे बताया है कि जो 663 मिलियन पीपल हैं वो डेवलपिंग कंट्रीज में जो रह रहे हैं उनका एक्सेस ही नहीं है सेफ वाटर के लिए, और 2.4 बिलियन को एक्सेस नहीं है सैनिटेशन का, और इसका रिजल्ट होता है कि डेथ होती है मोर देन 3 मिलियन चिल्ड्रन की एवरी ईयर, हर साल। तो यहाँ से अराल सी का एग्जाम्पल लिया, फिर उसके बता, बाद बताएगा कि किस तरीके से वाटर का पॉल्यूशन होना, सॉल्ट का इंक्रीज होना एग्रीकल्चर को अफेक्ट करता है, अदर इंडस्ट्रीज को अफेक्ट करता है। वहीं पे एक रिपोर्ट आती है H D R report, that is human development report 2016 की, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम इसे लेके आता है और ये कहते हैं कि जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं वहाँ पे 663 मिलियन पीपल को पानी मिलता ही नहीं है, क्लीन वाटर नहीं मिलता है, सेफ वाटर, और वहीं 2.4 बिलियन लोगों को सैनिटेशन नहीं मिल पाता है, और इसका रिजल्ट ये होता है कि हर साल 3 मिलियन चिल्ड्रन क्या हो जाते हैं, इनकी डेथ हो जाती है। अब क्या ये मैटर वर्ल्ड पॉलिटिक्स से रिलेटेड नहीं है? आप लोग एक बार सोचिए और लिख के देखिएगा, आंसर, अ, लिख के देखिएगा। देखिए अब नेचुरल फॉरेस्ट की अगर हम बात करें जो हेल्प करते हैं स्टेबलाइज करने में क्लाइमेट को, मॉडरेट वाटर सप्लाई के लिए, और हार्बर करते हैं majority of the planet's biodiversity land पे, इन्हें क्या कर दिया जाता है, कट कर दिया जाता है और लोग क्या हो जाते हैं, डिस्प्लेस्ड हो जाते हैं। क्या होता है देखो, ऐसे समझो कि ये, ये फॉरेस्ट है, है ना, इतना प्यारा सा सुंदर से फॉरेस्ट है, यहाँ पे लोग बाग रहते हैं, ठीक है, ये नेचुरल फॉरेस्ट है। इससे, इसकी वजह से क्या क्या हो रहा है, अगर आप लोग हमको देखें, ये, ये पॉइंट्स ना पढ़े, इधर समझो, क्लाइमेट अच्छा हो रहा है, वाटर अच्छे से हमें प्रोवाइड होगा, और हर यहाँ पे एक प्लैनेट्स की जो बायोडाइवर्सिटी है लैंड पे उसे काफ़ी अच्छे से मेजॉरिटी बना के रखेगा। अब मान लो ये ट्री कट कर दिए जाएं और ये एरिया ऐसा बचे खाली, कुछ नहीं है यहाँ पे, एम्प्टी हो गया। तो अब जो लोग यहाँ रह रहे थे वो क्या करेंगे, डिस्प्लेस्ड हो जाएंगे। और ये जो लॉस है बायोडाइवर्सिटी का ये कंटिन्यू होता है कब तक, जब तक डिस्ट्रक्शन हो जाता है हैबिटेट का एरियाज में which are rich in species. मतलब कि ऐसे समझो कि जो loss of biodiversity continues to the destruction of habitat, habitat जो यहाँ पे हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट या रिच स्पीशीज हैं उनका भी क्या हो जाता है, डिस्ट्रक्शन हो जाता है। फिर steady decline in the total amount of ozone in Earth's stratosphere poses a real danger to ecosystems and human health, commonly जिसे रेफर करते हैं ओजोन होल। अब अगर हम बात करें ओजोन की, ठीक है, अब ओजोन की अगर हम बात करते हैं और इस तरीके से ये अर्थ की हम बात कर रहे हैं, वैसे तो इतना अच्छा नहीं बन पा रहा है, चलिए इसी अर्थ पे देख लीजिए। तो यहाँ पे ये कह रहे हैं कि अमाउंट ऑफ ओजोन क्या हो रहा है, डिक्लाइन हो रहा है। डिक्लाइन मतलब क्या हो रहा है, ये जिस तरीके से यहाँ पे अगर ओजोन है तो अब यहाँ पे क्या हो गया, ये किस तरीके से हो गया, ऐसे समझो ऐसा, ठीक है, तो ये हो गए होल। इसकी वजह से क्या होता है, रियल डेंजर होता है इकोसिस्टम को और ह्यूमन हेल्थ को, क्योंकि अब जो हार्मफुल रेज हैं वो क्या होती हैं, फिर अंदर आ जाती हैं इन होल्स के थ्रू। समझ में आ रहा है? तो इस तरीके से ये कह रहे हैं कि जो स्ट्रेटोस्फीयर में है, अर्थ स्ट्रेटोस्फीयर में जिसे हम ओजोन होल कहते हैं, उसकी वजह से एक सबसे ज़्यादा रियल डेंजर है किसे, इकोसिस्टम को भी और ह्यूमन हेल्थ को भी। अगर कोस्टल पॉल्यूशन की बात करें तो ये भी ग्लोबली क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहे हैं। कोस्टल क्या होते हैं कि समुद्र से आसपास सी से जुड़े हुए, जैसे अगर हम इंडिया की बात करें, नीचे साइड का अगर हम हिस्सा लें तो ये कौन से एरिया हो गए, ये कोस्टल एरियाज हो गए। तो ये एरिया भी कहीं ना कहीं क्या हो रहे हैं, इन पे पॉल्यूशन ग्लोबली बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो रहा है। कुछ इस तरीके से अगर हम बात करें इमेज में देखिए तो ये कोस्टल एरियाज पे ये पॉल्यूशन देख रहे हैं आप, ये इस तरीके से ये सारी चीज़ें हैं और इस वजह से ग्लोबल लेवल पे पॉल्यूशन इंक्रीज हो रहा है। अगर ओपन सी की अगर हम बात करें तो ओपन सी भी रिलेटिवली जो क्लीन होती है, the coastal waters becoming increasingly polluted largely due to land based activities. ये कह रहे हैं कि ओपन सी जो है, जहाँ पे मतलब मान लो ये जो ऐसे सी है ये ज़्यादा क्लीन है कंपैरिजन वाइज कोस्टल एरियाज के, क्योंकि यहाँ पे क्या हो जाती हैं, लैंड बेस्ड एक्टिविटीज़ होती हैं। क्लियर हुआ? तो इस तरीके से कोस्टल एरियाज भी कहीं ना कहीं तक पॉल्यूटेड हैं या हो रहे हैं। अगर इसे चेक नहीं किया जाएगा तो जो इंटेंसिव ह्यूमन सेटलमेंट है कोस्टल जोन्स का अक्रॉस द ग्लोब, इससे क्या होगा, डिटोरिएशन होगा क्वालिटी ऑफ मराइन एनवायरनमेंट में, ठीक है। अब अगर यहाँ पे आप रहने के लिए आ गए, ठीक है, ये कोस्टल एरिया इस तरीके से आप यहाँ रहने के लिए तो आ गए, अब ये होगा कि इन सारी चीज़ों को अगर चेक नहीं किया जाएगा तो इतना ज़्यादा अगर ह्यूमन सेटलमेंट हो जाएगा कोस्टल जोन्स में पूरे ग्लोब के पास, तो क्या होगा, जो मराइन Environment है, मतलब कि जो वाटर के अंदर का सारे Environment है, फिशरीज हैं, ये सारी चीज़ें हैं, ये कहीं ना कहीं तक क्या होंगे, इनका डिटेरिएशन होगा, ठीक है। You might ask, are we not talking here about natural phenomena that should be studied in geography rather than in political science? अब आप यहाँ पे ये कहेंगे कि ये मैडम ज्योग्राफी वाली बातें Political Science में क्यों पढ़ा रही हैं, या हमारी बुक में जो चीज़ें नेचुरल फिनोमेना की अगर हम बात कर रहे हैं तो ज्योग्राफी में पढ़ाना चाहिए, अब Political Science में भी क्यों पढ़ा दिया environmental and natural resources, ठीक है। वैसे तो आप लोग समझदार बच्चे हो तो समझ ही गए होंगे कि क्यों पढ़ा रहे हैं, बट फिर भी क्वेश्चंस आ सकते हैं, आप पूछ सकते हैं ऐसा। बट फिर से सोचो, अगर गवर्नमेंट बहुत सारी स्टेप्स लेगी तभी क्या होगा, मतलब किस चीज़ के लिए, एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन को चेक करने के लिए of the kind mentioned above, जो भी हमने सारे अभी चीज़ें पढ़ी, तो क्या होगा, ये इश्यूज को पॉलिटिकल कॉन्सिक्वेंसेज होगी इस सेंस में, और बहुत से ऐसे issues most of them are such that no single government can address them fully, और कोई भी सिंगल गवर्नमेंट इन्हें एड्रेस नहीं कर सकती है पूरी तरीके से, सभी को मिलके ही ये सारी चीज़ों के इनिशिएटिव्स लेने होंगे। इसलिए कहीं ना कहीं तक जहाँ कहीं भी गवर्नमेंट के स्टेप्स आ जाते हैं वहाँ पे Political Science खड़ी रहती है कि अब मैं आ गई हूँ ज्योग्राफी के पास भी, ठीक है। देयरफॉर इन्हें क्या बनना पड़ता है, पार्ट बनना पड़ता है वर्ल्ड पॉलिटिक्स का, क्योंकि सिंगल गवर्नमेंट तो कुछ नहीं कर सकती है, सबको साथ में ही आके इनिशिएटिव्स लेने होंगे। और जो Environment के इश्यूज हैं और Natural Resources हैं, ये पॉलिटिकल हैं इन अदर डीपर सेंस, ठीक है। अब देखो, समझो कुछ एक ये इमेज है, इस तरीके से बता रहे हैं कि हम ये सारी चीज़ें अब इनटेक हो रही हैं कहीं ना कहीं तक पॉल्यूशन और ह्यूमन हेल्थ के लिए ये बहुत बेकार है, ठीक है। अब Environmental डिग्रेडेशन कौन कॉज करता है, किसके कारण हो रहा है Environmental डिग्रेडेशन, इसका प्राइस कौन पे करेगा, ठीक है। इस तरीके से आपने कटिंग कर दी फॉरेस्ट की, ठीक है, आप तो कट करके चले गए, लेकिन अब इसका प्राइस कौन पे करेगा। प्राइस मतलब ये नहीं कि आप काट के गए, यहाँ से आपने इतनी ग्रीनरी हटा दी है, इसकी बात चल रही है, ठीक है। देखो, and who is responsible for taking corrective action, और कौन रिस्पॉन्सिबल है करेक्टिव एक्शन लेने के लिए।
Who gets to use how much of the natural resources of the, who gets to use how much of the natural resources of the earth. All these raise the issue of who wields how much power. They are therefore deeply political questions. ठीक है, इस तरीके के ये सारे क्वेश्चंस कहीं ना कहीं तक डीपली पॉलिटिकल क्वेश्चंस की तरह हो जाते हैं। ऑल्दो environmental concerns का एक लॉन्ग हिस्ट्री रही है, अवेयरनेस जो environmental कॉन्सिक्वेंसेस की रही है economic ग्रोथ के लिए, ये इंक्रीजिंगली पॉलिटिकल कैरेक्टर को इंक्रीज करता है। कब से? 1960s ऑनवर्ड्स से। ठीक है, जो क्लब ऑफ रोम है ये एक ग्लोबल थिंक टैंक है। इसने एक बुक पब्लिश की 1972 में, entitled Limits to Growth, dramatizing the potential depletion of the Earth's resources against the backdrop of rapidly growing world population. ठीक है, तो क्या एंटाइटल्ड थी? लिमिट्स टू ग्रोथ। इस तरीके से ये जो बुक पब्लिश हुई है, ये क्या इसमें बताया गया था कि जो पोटेंशियल डिप्लेशन हो रहा है अर्थ रिसोर्सेज का against the backdrop of the rapidly growing world population. एक बार फिर से समझो ये क्या, क्या बता रहे हैं यहाँ पे कि किस तरीके से अर्थ रिसोर्सेज हैं उनका डिप्लेशन हो रहा है, किसके अगेंस्ट में, जो बैकड्रॉप है एक, एक तरीके से जो रैपिडली वर्ल्ड पॉपुलेशन ग्रो कर रही है। ठीक है, इंटरनेशनल एजेंसीज जैसे कि अगर हम बात करें यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम की, ठीक है, इन्होंने स्टार्ट कर दिए इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसेस और प्रमोट करना promoting detailed studies to get a more coordinated and effective response to environmental problems. या ये स्टार्टिंग किसने की? यूनाइटेड नेशंस एनवायरमेंटल प्रोग्राम ने इसे स्टार्ट किया कि काफ़ी सारी कॉन्फ्रेंसेज होने लग गई, डिटेल्ड स्टडीज़ होने लगी, ताकि और ज़्यादा अच्छी तरीके से कोऑर्डिनेशन और इफेक्टिव हो सके स्टेप्स किसके लिए, रिस्पॉन्स टू एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स के लिए। ठीक है, अब यहाँ पे ये जो बुक पब्लिश की गई है किसने की थी? क्लब ऑफ रोम ने, यूएनईपी ने, यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम ने फंक्शंस स्टार्ट किए, कॉन्फ्रेंसेज स्टार्ट की। फिर तब से एनवायरनमेंट एक सिग्निफिकेंट इशू इमर्ज हुआ ग्लोबल पॉलिटिक्स में। ठीक है, जो ग्रोइंग फोकस है एनवायरमेंटल इश्यूज का within the arena of global politics, ये फर्मली कंसोलिडेट हो गया। कैसे कंसोलिडेट, किस तरीके से किया गया? यूनाइटेड नेशन कॉन्फ्रेंस से जो एनवायरनमेंट एंड डेवलपमेंट के लिए हेल्ड की गई थी रियो डी जेनेरियो ब्राज़ील में जून 1992 में, और इसे कहा गया था अर्थ समिट। ठीक है, तो ऐसे समझो कि एक अर्थ समिट हुई यहाँ पे ठीक है, कहाँ पे हुई? तो ब्राजील में हुई, ठीक है, ऐसे ब्राजील में हुई जून 1992 में, रियो डी जेनेरियो में। किस चीज़ से रिलेटेड थी? एनवायरनमेंट और डेवलपमेंट पे। यूएन कॉन्फ्रेंस रही है ये, ठीक है। जो ग्रोइंग फोकस था एनवायरमेंटल इश्यूज का within the arena of global politics, ये यहाँ आके एक तरीके से कंसोलिडेट हो जाता है, ठीक है। और 1992 में हुई थी, जून 1992 में अर्थ समिट होती है। यहाँ पे समिट में जो कंट्रीज थी फर्स्ट वर्ल्ड की थी, generally referred to as the global north, ये परस्यू कर रही थी क्या? डिफरेंट एनवायरमेंटल एजेंडा को, then the poor and developing countries of the third world called the global south. यहाँ पे दो कंट्री की हम बात कर रहे हैं, एक तो ग्लोबल नॉर्थ की बात कर रहे हैं और दूसरा हम यहाँ पे ग्लोबल साउथ की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ये कह रहे हैं कि जो समिट थी, the summit was countries of the first world, जो फर्स्ट वर्ल्ड की कंट्रीज थी उनकी समिट थी ये, जो अर्थ समिट थी जिसे ग्लोबल नॉर्थ कहा जाता था, ये परस्यू कर रहे थे डिफरेंट इन्वायरमेंटल एजेंडा को। किन के कंपैरिजन में? एक कंट्री थी देन दी पुअर और डेवलपिंग कंट्रीज थी थर्ड, थर्ड वर्ल्ड की, जिसे हम कहते थे ग्लोबल साउथ। वेयर एज जो नॉर्दर्न स्टेट्स थे वो कंसर्न थे किस चीज़ से रिलेटेड? ओजोन डिप्लीशन और ग्लोबल वार्मिंग में। और जो साउदर्न स्टेट्स थे वो एंशियस थे to address the relationship between economic development और एनवायरमेंटल मैनेजमेंट के लिए। फिर उसके बाद होती है रियो समिट, जिसने प्रोड्यूस किया कन्वेंशन जो रिलेटेड था क्लाइमेट चेंज से, बायोडाइवर्सिटी, फॉरेस्ट, और यहाँ पे इन्होंने एक बड़ी सी लिस्ट पकड़ा दी जो कि थी डेवलपमेंट प्रैक्टिसेस की, और इसका नाम क्या रखा गया? एजेंडा 21, ठीक है। बट इसमें अनरिजॉल्व कंसिडरेबल डिफरेंसेस और डिफिकल्टीज रह गई। तो एजेंडा 21 आया था, किसने प्रोवाइड किया था? तो रियो समिट में प्रोवाइड किया गया था। किस चीज़ से रिलेटेड था? तो climate change, biodiversity and forestry से रिलेटेड था, ठीक है। फिर उसके बाद एक कंसेंसस होता है combining economic growth with ecological responsibility. यहाँ पे कंसेंसस लेके आते हैं कि क्यों ना हम economic ग्रोथ को कंबाइन कर दें किससे? ecological रिस्पॉन्सिबिलिटी से। और फिर ये अप्रोच को, अ, जो डेवलपमेंट की थी इसे कहते थे सस्टेनेबल डेवलपमेंट, ठीक है। Problem however was how exactly this was to be achieved. देखो यहाँ पे ये कह रहे हैं कि अप्रोच की तो अगर हम बात करें तो जो डेवलपमेंट है जिसे हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट कह, कह रहे हैं, सस्टेनेबल डेवलपमेंट में अगर हम बात करें तो अगर आप ये लास्ट पॉइंट देखेंगे कि economic ग्रोथ को ecological रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ क्या कर दिया जाए, कंसेंसस इस चीज पे था कि कंबाइन कर दिया जाए। अब सस्टेनेबल डेवलपमेंट का मतलब क्या होता है कि कुछ इस तरीके से यूज करें कि ये लॉन्ग टर्म के लिए हो, कोई भी रिसोर्स को इस तरीके से यूज करें जो आगे टाइम के लिए जो आने वाली जनरेशन्स हैं वो उसे यूज़ कर सके किसी भी चीज़ को। तो ये सस्टेनेबिलिटी की अगर जो बात कर रहे थे, ठीक है, अब इन्होंने ये अप्रोच की बात तो कर ली, बट प्रॉब्लम क्या थी कि इसको अचीव कैसे किया जाए, ठीक है, economic ग्रोथ को और एनवायरमेंटल अगर ecological बैलेंस को कंबाइन करके कैसे इसे अचीव किया जाए। कुछ क्रिटिक्स ने ये कहा कि जो एजेंडा 21 है वो ज़्यादा रिलेट कर रहा है economic ग्रोथ से रेदर देन ecological conservation को इंश्योर करने में। मतलब ये बायाज, बायस्ड जो बोला था कि ये जो कन्वेंशन है या जो ये एजेंडा 21 है ये economic ग्रोथ से ज़्यादा फेवर, मतलब इसको ज़्यादा फेवर कर रहा है rather than ensuring ecological conservation. अब कुछ कॉन्टेंशियस इश्यूज देखेंगे हम ग्लोबल पॉलिटिक्स ऑफ Environment में। सबसे पहले तो देखो जो the protection of global commons, कि ग्लोबल कॉमन्स का प्रोटेक्शन, ठीक है। तो अब कॉमन्स कौन है यहाँ पे? तो कॉमन्स यहाँ पे वो हैं, मतलब कि वो रिसोर्सेज हैं जो कोई एक व्यक्ति ओन नहीं करता है, पूरी कम्युनिटी ओन करती है, ठीक है। तो commons are those resources that are not owned by any one but owned by the whole community, ठीक है। इसे कॉमन रूम या कम्युनिटी सेंटर या पार्क या अ रिवर भी कह सकते हैं। कॉमन्स के क्या एग्जाम्पल होंगे आप ये बताओ। जो रिवर है, ठीक है, अब ये रिवर सभी यूज करेंगे। कम्युनिटी सेंटर है, कोई पार्क है, देखा है क्या कि सिर्फ एक ही व्यक्ति जाएगा उस पार्क में? सभी जा सकते हैं ना, कोई भी अगर पार्क है, अगर प्राइवेट नहीं हो तो उस टाइम पे जो पब्लिक पार्क्स हैं वहाँ पे सभी जा सकते हैं। तो इस तरीके से ये बात कर रहे हैं कि ये कॉमन रिसोर्सेज हैं। सिमिलरली कुछ एरियाज या रीजन है वर्ल्ड के जो कि लोकेटेड कहाँ पे है, outside the sovereign jurisdiction of any one state, मतलब कि जो ऐसे एरिया जो किसी भी स्टेट के ज्यूरिसडिक्शन में नहीं आते हैं और इस वजह से यहाँ इन एरियाज में कॉमन गवर्नेंस की ज़रूरत होती है इंटरनेशनल कम्युनिटी के थ्रू, ठीक। तो ऐसे रीजन को क्या कहा जाता है, रेस कम्युनिस ह्यूमैनिटेटिस या फिर ग्लोबल कॉमन्स। अब ऐसे कौन से रीजन है? सबसे पहले तो देखो जैसे अर्थ का एटमॉस्फेयर है, ठीक है, अंटार्कटिका है, ओशन फ्लोर है, आउटर स्पेस है, ये सभी ऐसे रीजन हैं जो किसी भी एक पर्टिकुलर स्टेट के ज्यूरिसडिक्शन में नहीं आते, इसलिए इनकी रिक्वायरमेंट है कि इन पे कॉमन गवर्नेंस हो इंटरनेशनल लेवल पर, ठीक है। बट बात ये आ जाती है कि जो कॉपरेशन है ग्लोबल कॉमन्स का वो इतना ज़्यादा इजी नहीं है, ठीक है। यहाँ आगे की बात करने से पहले इनकी क्या ट्रेजेडी क्या है कॉमन्स की, किस चीज़ पे ज़्यादा बेस्ड होंगे, तो देखो डिफॉरेस्टेशन कॉमन है सभी के लिए, कॉमन मतलब कि प्रॉब्लम, कॉमन प्रॉब्लम है सभी के लिए, overfishing, green, green house gases, population growth, over grazing, non renewable resources, ये सभी ट्रेजेडी ऑफ दी कॉमन्स हैं। अब इन्हीं के लिए कुछ एग्रीमेंट्स भी हुए हैं, पाथ ब्रेकिंग एग्रीमेंट्स रहे हैं, जैसे कि 1959 की अंटार्कटिक ट्रीटी, 1987 में मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, वहीं अगर हम बात करें 1991 में अंटार्कटिक एनवायरमेंटल प्रोटोकॉल, ठीक है, तो जो मेजर प्रॉब्लम अंडरलाई कर रही है सभी ecological इश्यूज में वो रिलेटेड है किस चीज़ से? Difficulty of achieving consensus on common environmental agendas on the basis of vague scientific evidence and time frames. देखो, किसी भी चीज़ की मतलब कोई भी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन होता है, कोई भी प्रॉब्लम अगर अराइज हो रही है तो उसके साथ साथ उसका सॉल्यूशन भी आता है। ऐसी कोई भी प्रॉब्लम नहीं है जिसका सॉल्यूशन ना हो, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। यही चीज़ यहाँ पे बोल रहे हैं कि मेजर प्रॉब्लम यहाँ पे ये नहीं है कि सॉल्यूशन क्या है, सॉल्यूशन तो है, बट जितने भी ecological इश्यूज हैं तो यहाँ पे डिफिकल्टी है इन्हें अचीव करने के लिए, ठीक है ना, कॉमन एनवायरमेंटल एजेंडाज पे जो कि बेस्ड है साइंटिफिक एविडेंस पे और टाइम फ्रेम्स पे। इस सेंस में जो डिस्कवरी हुई है ओजोन होल की over the Antarctic in the mid nineteen eighties, ये रिवील्ड करती है अपॉर्चुनिटी और डेंजर भी, किस चीज़ का, inherent in tackling global environmental problems. Similarly अगर हम आउटर स्पेस की हिस्ट्री देखें एज अ ग्लोबल कॉमन्स की तरह, तो ये बताता है कि जो मैनेजमेंट है इन एरिया का, ये थॉरली इसे इन्फ्लुएंस्ड कौन कर रहा है, मतलब कैसे इन्फ्लुएंस्ड हो रहा है, नॉर्थ और साउथ इनइक्वालिटीज के थ्रू, ठीक है। अर्थ एटमॉस्फेयर, ओशन फ्लोर, ये क्रूशियल इश्यूज हैं। और यहाँ पे क्रूशियल इशू ये है कि टेक्नोलॉजी और इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट सबसे ज़्यादा हो रहा है। जिस तरीके से अर्थ का एटमॉस्फेयर, ओशन फ्लोर पॉल्यूशन हो रहा है, कहीं ना कहीं डिक्लाइन होती जा रही हैं काफ़ी सारी चीज़ें। और ये इम्पॉर्टेंट है क्योंकि जो बेनिफिट्स हैं एक्सप्लॉइटेटिव एक्टिविटीज़ का आउटर स्पेस में are far from being equal either for the present और फ्यूचर जनरेशंस। मतलब कि एक चीज़ यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये आ रही है कि जो एक्सप्लॉइटेटिव एक्टिविटीज़ आउटर स्पेस में हो रही हैं, ये एक तरीके से इक्वल भी नहीं है ना प्रेजेंट के लिए और ना फ्यूचर जनरेशंस के लिए। अब देखो, common but differentiated responsibilities, common है बट रिस्पॉन्सिबिलिटी कहीं ना कहीं डिफरेंट है। हमने देखा कि environment तक, environment तक पहुंचने की जो अप्रोच है वो बहुत डिफरेंट है नॉर्थ और साउथ में, ठीक है। जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं नॉर्थ की, वो चाहती हैं कि एनवायरमेंटल इशू पे डिस्कस हो as it stands now and what want everyone be equally responsible for ecological conservation. मतलब कि जो नॉर्दर्न कंट्रीज हैं वो क्या चाह रही हैं कि एनवायरमेंटल इश्यूज पे डिस्कस हो, जिस तरीके से आज की डेट में एनवायरमेंटल इश्यूज हैं, और चाहती हैं कि सभी लोगों को इक्वली रिस्पॉन्सिबल बनाया जाए ecological कंजर्वेशन के लिए।
वहीं अगर हम साउथ की बात करें तो साउथ कंट्रीज का मानना ऐसा है कि जो ecological डिग्रेडेशन हो रहा है वर्ल्ड में, ये प्रोडक्ट है इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट का, मतलब कि इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट इंक्रीज हो रहा है, इस वजह से इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन हो रहा है। और डिग्रेडेशन मतलब इन्वायरमेंट डिग्रेडेशन ये कम इस तरीके से हो रहा है, और ये किसके कारण हो रहा है, डेवलप्ड कंट्रीज की वजह से। क्लियर हो रहा है कि नॉर्थ की कंट्रीज क्या बोल रही हैं कि जो भी आज की कंडीशन है उसके लिए ecological रिस्पॉन्सिबिलिटी सबकी हो, और साउथ क्या बोल रहे हैं कि क्योंकि इंडस्ट्री का डेवलपमेंट ज़्यादा हो रहा है तो इकोलॉजी का डिग्रेडेशन हो रहा है, और इसका रीज़न कौन है, डेवलप्ड कंट्रीज। ठीक है, तो इस तरीके से ये दोनों के कंसर्न है। अगर ये ज़्यादा डिग्रेड, अगर ज़्यादा डिग्रेडेशन होता है तो दे मस्ट ऑल्सो टेक और रिस्पॉन्सिबिलिटी, फिर जो डैमेज हो रहा है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी ये खुद ले। जो नॉर्थ कह रहा है, ये समझदारी अगर आप देखें तो नॉर्थ का कहना क्या है कि, अ, इक्वली रिस्पॉन्सिबल बना दो सबको जो ecological, अ, डिग्रेडेशन हो रहा है उसके लिए। फिर साउथ ये कह रहा है कि जब भैया हमने कुछ किया ही नहीं है तो हम क्यों रिस्पॉन्सिबल हो, जिसने इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट किया है, जिसके कारण ये डिग्रेडेशन हुआ है, वही क्या करें, इस डैमेज की रिस्पॉन्सिबिलिटी अब लें नाउ। ठीक है, मोर ओवर जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं इस प्रोसेस ऑफ इन जो प्रोसेस है इंडस्ट्रियलाइजेशन का, are in the process of industrialisation, मतलब इन्होंने ये कहा है कि जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं वो ज़्यादा है इंडस्ट्रियलाइजेशन प्रोसेस में, और दे may, they must not be subjected to the same restrictions, और इसलिए उन्हें सेम रिस्ट्रिक्शंस के लिए सब्जेक्ट ना किया जाए जो कि डेवलप्ड कंट्रीज पे अप्लाई किया जा रहा है। इनका कहना ये है। अब दो बात यहाँ पे आ गई कि एक डेवलपिंग कंट्रीज है, मतलब कि जो डेवलप हो रही हैं, और एक डेवलप्ड कंट्रीज हैं जो कि डेवलप्ड हैं। ठीक है, दोनों में डिफरेंस है। तो ये कह रहे हैं कि जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं वो तो इंडस्ट्रियलाइजेशन के प्रोसेस में है, ठीक है, तो इसीलिए जो रिस्ट्रिक्शंस आप डेवलप्ड कंट्रीज पे लगा रहे हो वो सेम रिस्ट्रिक्शंस आप डेवलपिंग कंट्रीज पे ना लगाएँ, ये बात यहाँ पे कही गई है। दस जो स्पेशल नीड है डेवलपिंग कंट्रीज की, ये ध्यान में रखी जानी चाहिए डेवलपमेंट के लिए, एप्लीकेशन और इंटरप्रिटेशन ऑफ रूल्स के लिए, जो कि इंटरनेशनल एनवायरनमेंट लॉ से रिलेटेड है। और ये आर्ग्यूमेंट को एक्सेप्ट किया गया रियो डिक्लेरेशन में जब अर्थ समिट हुई थी 1992 में, और इसे कहा गया principle of common but differentiated responsibilities. तो क्लियर हुआ आपको यहाँ पे कि जो principle of common but differentiated but differentiated responsibilities है वो किन किन के बीच में है, नॉर्थ और साउथ के बीच में, और हम बात कर रहे हैं डेवलप्ड और डेवलपिंग कंट्रीज के बीच में। क्लियर हुआ? अब देखो नेक्स्ट आओ, जो रिलीवेंट पार्ट था रियो रियो डिक्लेरेशन का, वो ये कहता है कि states shall cooperate in the spirit of global partnership to conserve, protect and restore the health and integrity of the earth's ecosystem. इन्होंने ये कहा कि ग्लोबल पार्टनरशिप किस चीज़ के लिए, कंजर्व करने के लिए, प्रोटेक्ट करने के लिए और रीस्टोर करने के लिए, हेल्थ और इंटीग्रिटी अर्थ इकोसिस्टम के लिए। तो ये जो पार्टनरशिप है ये इसमें सभी स्टेट एक बहुत अच्छी तरीके से कोऑपरेट करें। डिफरेंट कॉन्ट्रीब्यूशंस के व्यू में जो कि ग्लोबल एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन से रिलेटेड है, स्टेट कॉमन हो बट रिस्पॉन्सिबिलिटी डिफरेंट डिफरेंट दे दी जाए। ये रियो डी जेनेरियो की बात थी, ये जो डिक्लेरेशन था रियो डिक्लेरेशन, वहाँ पे ये बात कही। डेवलप कंट्री एक्नॉलेज करेंगी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो वो बियर करती हैं international pursuit of sustainable development में, in the view of the pressures their societies place on the global environment, और जो कि टेक्नोलॉजिकल और फाइनेंशियल रिसोर्सेज कमांड कर रहे हैं इस चीज़ के लिए। फिर से समझो, ये कह रहे हैं कि डेवलप कंट्रीज एक्नॉलेज करें उन रिस्पॉन्सिबिलिटी की, रिस्पॉन्सिबिलिटी को जो वो बियर करती हैं इंटरनेशनल परसूट किन किन चीज़ों के लिए, सस्टेनेबल डेवलपमेंट में, क्योंकि जो उनकी सोसाइटी है उस तरीके से जो प्रेशर है इस बात पे, ग्लोबल एनवायरनमेंट पे, टेक्नोलॉजी और फाइनेंशियल रिसोर्सेज पे जिसे वो कमांड करते हैं। 1992 में United Nation Framework Convention on Climate Change, जिसे हम कहते हैं UNFCCC, ये भी प्रोवाइड करता है कि जितनी जो भी पार्टीज हैं वो किस चीज़ के लिए एक्ट करें प्रोटेक्ट करने में क्लाइमेट सिस्टम को, और इसका बेसिस क्या होगा तो इक्विटी, मतलब कि इक्वल, समानता बेसिस पे, और किसके अकॉर्डिंग में, कॉमन के अकॉर्डिंग में, लेकिन रिस्पॉन्सिबिलिटी डिफरेंट होंगी और रिस्पेक्टिव कैपेबिलिटीज को देखते हुए। मतलब यहाँ पे in accordance with their common but differentiate responsibilities होंगी और रिस्पेक्टिव कैपेबिलिटीज होंगी। अब जो पार्टीज थी कन्वेंशन में वो एग्रीड होती हैं कि जो लार्जेस्ट शेयर है हिस्टोरिकल और current global emissions of green house gases का, ये ओरिजिनेट हुआ है डेवलप्ड कंट्रीज में। ठीक है, यहाँ पे ये, ये भी एक्नॉलेज करते हैं कि जो पर कैपिटा एमिशंस हैं डेवलपिंग कंट्रीज में ये बहुत कम है। चाइना, इंडिया और अदर डेवलपिंग कंट्रीज को एग्जेम्प्ट कर दिया गया requirement of the Kyoto protocol. और जो चाइना और इंडिया थी और अदर कंट्रीज थी, जो डेवलपिंग कंट्रीज थी, तो उन्हें कहाँ से एग्जेम्प्ट किया गया? एग्जेम्पशन मतलब कि इन्हें थोड़ा यहाँ से किन चीज़ों पे अलग किया गया, तो जो रिक्वायरमेंट थी क्योटो प्रोटोकॉल से उस चीज़ से थोड़ा डिफरेंट रखा गया। क्योटो प्रोटोकॉल इंटरनेशनल एग्रीमेंट है जो टारगेट सेट करता है इंडस्ट्रियलाइज्ड कंट्रीज के लिए कि वो अपने ग्रीन हाउस गैसेस इमिशंस को कट कर सकें, और कुछ गैसेस जैसे कि CO2 है, carbon dioxide, methane, HFCs that is hydro chlorofluorocarbons etcetera. ठीक है, तो इस तरीके की जो ग्रीन हाउस गैसेज इमिशंस है इन्हें कंट्रोल करे कौन? इंडस्ट्रियलाइज्ड कंट्रीज। ये क्योटो प्रोटोकॉल का इंटरनेशनल ये एक एग्रीमेंट इस तरीके से है। Are considered at least partly responsible for global warming, the rise in global temperature which may have catastrophic consequences for life on earth. और ये क्या कर रहे हैं, इन्हें एटलीस्ट पार्टली रिस्पॉन्सिबल हो ग्लोबल वार्मिंग के लिए, जो कि ग्लोबल, अ, टेम्परेचर में इंक्रीज हो रहा है, जो एक कैटेस्ट्रॉफिक कॉन्सिक्वेंसेस है किस चीज़ के लिए, लाइफ ऑन अर्थ के लिए। प्रोटोकॉल को एग्री किया गया 1997 में क्योटो जापान में, इसलिए इसका नाम क्योटो प्रोटोकॉल रखा गया। और ये बेस्ड था प्रिंसिपल्स जो कि सेट आउट किए गए थे U N F C C C पर। अभी हमने इसका फुल फॉर्म पढ़ा है, तो जल्दी से कमेंट सेक्शन में आप लोग बता दीजिए क्या है इसका फुल फॉर्म। आगे अगर हम देखें तो नेक्स्ट हम आते हैं कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्सेज पे। कॉमन प्रॉपर्टी मतलब क्या? Common property for the groups, groups के लिए कॉमन प्रॉपर्टी। और यहाँ पे जो अंडरलाइंग नॉर्म है वो ये है कि जो मेंबर्स ऑफ द ग्रुप हैं दोनों, इनके पास राइट्स भी हैं और ड्यूटीज भी हैं नेचर के रिस्पेक्ट में, लेवल्स ऑफ यूज के लिए और maintenance of a given resource. अगर राइट्स और ड्यूटीज़ की बात करें, अगर हम फंडामेंटल ड्यूटीज़ और फंडामेंटल राइट्स की बात करें कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में, तो क्या कहा गया है कि अगर आपको राइट्स दिए गए हैं तो आपकी कुछ ड्यूटीज़ भी हैं। ठीक है, अगर हम अपनी फैमिली की बात करें, घर में बात करें, तो हमारे पेरेंट्स को अगर, अ, राइट्स हैं हमारे ऊपर तो ड्यूटीज़ भी हैं, मतलब कि वो फुलफिल करते हैं ना हर एक चीज़ हमारी, हमारे, अ, पढ़ाई के लिए या फिर हमारी जो भी चीज़ें हैं उनके लिए फुलफिल करते हैं, तो रा-, अ, ड्यूटीज़ हैं, तो एक तरीके से उनका राइट भी है हमें डांटने का। इसी तरीके से यहाँ पे ये कह रहे हैं कि जो members of the group, uh, group हैं इनके पास राइट्स भी होंगी और ड्यूटीज़ भी होंगी। किसके रिस्पेक्ट में? नेचर के रिस्पेक्ट में, इनके लेवल्स ऑफ यूज़ और किस तरीके से आपको मेंटेनेंस करना है गिवन रिसोर्स का, मतलब कि आपको जो रिसोर्स दिए गए हैं उनका मेंटेनेंस आपको किस तरीके से करना है, इसमें आपकी राइट्स और ड्यूटीज़ हैं। फिर म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के थ्रू और सेंचुरीज ऑफ प्रैक्टिस बहुत से विलेजेस जो कम्युनिटी, विलेज कम्युनिटीज़ हैं इंडिया में, जैसे कि अगर हम बात करें फॉर एग्जांपल, तो have defined members rights and responsibilities. तो ये मेंबर्स के राइट्स और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को कहीं ना कहीं तक डिफाइन करते हैं। जो ये कॉम्बिनेशन ऑफ फैक्टर है, privatisation, agricultural intensification, population growth, ecosystem degradation, ये कॉमन प्रॉपर्टी है जो ड्विंडल करते हैं साइज में, क्वालिटी में and availability to the poor in much of the world. ठीक है, तो जो हम बात कर रहे हैं प्रॉपर्टी की, तो क्या है? Privatisation, agricultural intensification, population growth, ecosystem degradation, ये इन सारी चीज़ों ने कॉज किया है कॉमन प्रॉपर्टी को, ठीक है। मतलब जो भी कॉमन प्रॉपर्टी है उनके कॉजेस क्या क्या हैं, कॉज किसने किया, तो इन सारी चीज़ों ने, जो कि ड्विंडल करते हैं साइज में, क्वालिटी में और अवेलेबिलिटी में पुअर के लिए in much of the world में। अगर इंस्टीट्यूशन अरेंजमेंट की अगर हम बात करें, actual management of the sacred groves on state owned forest land appropriately fits the description of a common property regime. Along the forest belt of South India, sacred groves have been traditionally managed by village communities. यहाँ पे ये बता रहे हैं, ये बात हो रही है कि जो इंस्टीट्यूशनल अरेंजमेंट किया गया है एक्चुअल मैनेजमेंट के लिए, ये सेक्रेड ग्रोव्स हैं, स्टेट ओन्ड फॉरेस्ट होते हैं, लैंड है, ये फिट्स का, ये बताती हैं कॉमन प्रॉपर्टी रिजाइम के बारे में कि कॉमन प्रॉपर्टी का के लिए शासन किसका होगा, कौन देखेगा, विलेज कम्युनिटीज ही। उसी का एग्जाम्पल दिया है कि अगर हम बात करें साउथ इंडिया के फॉरेस्ट बेल्ट की, तो यहाँ पे इसका एक्चुअल मैनेजमेंट या फिर ट्रेडिशनली कौन मैनेज करता है, तो विलेज कम्युनिटीज ही मैनेज करती हैं। अब आते हैं हम बा-, इस बात पे कि इंडिया का क्या स्टैंड रहा है इन्वायरमेंटल इश्यूज पे, India's stand on environmental issues, ठीक है। तो इंडिया ने साइन किया और रेटिफाई किया 1997 का क्योटो प्रोटोकॉल। कब? अब आप ये कहेंगे क्योटो प्रोटोकॉल तो उस टाइम पे, अ, डेवलपिंग कंट्रीज के लिए नहीं था, मतलब कि, अ, रिक्वायरमेंट्स नहीं थी। तो इंडिया ने किया है अगस्त 2002 में। इंडिया, चाइना और अदर डेवलपिंग कंट्रीज को जो रि-, इस, अ, रिक्वायरमेंट से एग्जेम्प्ट किया गया था, क्योंकि जो उनका कंट्रीब्यूशन था emission of green house gases में इंडस्ट्रियलाइजेशन पीरियड में, वो इतना ज़्यादा सिग्निफिकेंट नहीं था। ऐसा माना जाता है that is believed to be causing today's global warming and climate change. तो जिस तरीके से यहाँ पे डेवलपिंग कंट्रीज को एग्जेम्प्ट किया गया था, छूट दी गई थी क्योटो प्रोटोकॉल के रिक्वायरमेंट के लिए, क्योंकि जो उनका कंट्रीब्यूशन था ग्रीन हाउस गैसेस में इंडस्ट्रियलाइजेशन पीरियड के टाइम पे इतना ज़्यादा सिग्निफिकेंट नहीं था, तो यहाँ पे बिलीव किया जाता है कि जो आज की डेट में ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज है, ये सारे कॉजेस इसी वजह से हैं। हाउएवर जो क्रो-, क्योटो प्रोटोकॉल के, अ, पॉइंट, अ, बताते हैं, जो क्रिटिक्स हैं इनके आउट that जो सूनर और ले-, लेटर दोनों ही इंडिया और China along with other developing countries ये लीडिंग कंट्रीब्यूटर्स रहेंगे ग्रीन हाउस गैस एमिशंस के लिए। फिर जी एट मीटिंग होती है, अ, जून 2005 में, और इंडिया यहाँ पे पॉइंट आउट करता है कि जो पर कैपिटा एमिशंस रेट हैं डेवलपिंग कंट्रीज के, वो एक टाइनी फ्रैक्शन है, मतलब बहुत कम है ऑफ दोज जो कि डेवलप्ड वर्ल्ड में है, ठीक है।
प्रिंसिपल ऑफ कॉमन को फॉलो करते हुए, मतलब principle of common but differentiated responsibilities, India का व्यू है कि जो मेजर रिस्पॉन्सिबिलिटी है एमिशन को कब कर्ब करने के लिए वो किसके पास होनी चाहिए, डेवलप्ड कंट्रीज के पास, जिसने एक्यूमुलेट करके रखा है एमिशंस को over a long period of time के लिए। और इसके बाद इंडिया का जो इंटरनेशनल नेगोशिएटिंग पोजीशन है वो रिलाई करता है heavily principle of historical responsibility पे, जो कि एंशंट किया गया था U N F C C C में। ठीक है, ये एक्नॉलेजेस करता है कि जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं, ठीक है, वो रिस्पॉन्सिबल हैं किस चीज़ के लिए, बहुत से हिस्टोरिकल और current green house gas emissions के लिए, और एम्फसाइज करते हैं कि जो economic और सोशल डेवलपमेंट है ये सबसे पहले है और ओवरराइड कर रहे हैं priorities of developing country parties. ठीक है, तो इस तरीके से एम्फेसाइज क्या कर रहे हैं ये कि economic और सोशल डेवलपमेंट पहले है और ओवरराइडिंग प्रायोरिटीज किसकी ओवरराइड कर रहे हैं प्रायोरिटीज, डेवलपिंग कंट्री पार्टीज की। तो India wary of recent discussions within UN FCCC about introducing binding commitments, जो कि किस चीज़ पे है, किस चीज़ पे बता रहे हैं कमिटमेंट्स को, रैपिडली इंडस्ट्रियलाइजिंग कंट्रीज पे, जैसे कि Brazil, China, India, to reduce their green house gas emissions. India ऐसा सोचता है कि ये कॉन्ट्रावेन करेगी very spirit of, spirit of UNFCCC. Neither does it seem fair to impose restrictions on India when the country's rise in per capita carbon emissions by 2030 is likely to still represent less than half of the world average of 3.8 tons in 2000. यहाँ पे ये कह रहे हैं कि अगर हम बात करें, क्या ये फेयर लग रहा है कि रिस्ट्रिक्शंस हम इम्पोज करें, मतलब रिस्ट्रिक्शंस इम्पोज किए जाएं इंडिया पे, जब कंट्री का राइज जो है पर कैपिटा कार्बन एमिशंस में 2030 तक कितना होगा, लेस देन वर्ल्ड के हाफ, मतलब एवरेज का भी हाफ, 3.8 टन्स इन 2000 के टाइम पे। इंडियन एमिशंस प्रेडिक्टेड हैं, कहाँ से राइज करेंगे, 0.9 टन्स पर कैपिटा 2000 से कहाँ पे आया, 1.6 टन्स पर कैपिटा पे आएगा इन 2030। इंडियन गवर्नमेंट ऑलरेडी पार्टिसिपेट करती है ग्लोबल एफर्ट्स में नंबर ऑफ प्रोग्राम्स के थ्रू, और वो कौन से कौन से प्रोग्राम्स हैं इन्हें भी हम देखते हैं। तो जैसे कि India's national auto fuel policy है जो मैंडेट करती है कि एस मतलब नेसेसरी करती है किस चीज़ को, क्लीनर फ्यूल्स व्हीकल्स के लिए। देन उसके बाद एनर्जी कंजर्वेशन एक्ट पास किया गया 2001 में, ये भी आउटलाइन करता है इनिशिएटिव किस चीज़ को इम्प्रूव करने के लिए, एनर्जी एफिशिएंसी को। सिमिलरली जो इलेक्ट्रिसिटी एक्ट है 2003 का, ये भी एनकरेज करता है क्या, यूज ऑफ रिन्यूएबल एनर्जी।
कुछ रीसेंट ट्रेंड्स की अगर हम बात करें इंपोर्टिंग नेचुरल गैस में और adoption of clean coal technologies को एनकरेज करने के लिए, ये बताता है कि इंडिया रियल एफर्ट्स बना रहा है। ठीक है, तो ये दो पॉइंट कौन से कौन से हैं? नेचुरल गैस को इंपोर्ट करना, क्लीन और टेक्नोलॉजीज का एडॉप्शन, ठीक है, क्लीन कोल टेक्नोलॉजीज का एडॉप्शन, ये रियल एफर्ट्स हैं। गवर्नमेंट भी कीन है कुछ प्रोग्राम्स को लॉन्च करने के लिए, जैसे कि नेशनल मिशन ऑन बायोडीजल। ये यूज़ करता है, क्या यूज़ कर रहा है? 11 hectares of land to produce biodiesel by 2011-12। India ने रेटिफाई किया पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट कब? 2 अक्टूबर 2016 को। और India one of the largest renewable energy programs जो वर्ल्ड में है, तो इंडिया के पास one of the largest renewable energy programs हैं इन द वर्ल्ड। जो रिव्यू है इम्प्लीमेंटेशन ऑफ द एग्रीमेंट्स का अर्थ समिट रियो में, वो अंडरटेक किया गया इंडिया में 1997 में। जो की कंक्लूजन ये निकलता है कि कोई भी मीनिंगफुल प्रोग्रेस नहीं रही है ट्रांसफ़र ऑफ न्यू और एडिशनल फाइनेंशियल रिसोर्सेज से रिलेटेड और environmentally sound technology on concessional terms to developing nations. India यहाँ पे ये चीज़ ज़रूरी समझता है कि जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं वो इमीडिएट मेजर्स लेना भाई, किस चीज़ को प्रोवाइड करने के लिए? डेवलपिंग कंट्रीज़ को फाइनेंशियल रिसोर्सेज से और क्लीन टेक्नोलॉजीज से, ताकि उन्हें इनेबल कर सके एग्जिस्टिंग कमिटीज़ से मिल, कमिटमेंट से मीट करने के लिए अंडर UNFCCC। मतलब कि जो UNFCCC के UNFCCC के कमिटमेंट्स हैं उन्हें हम फुलफिल कर सकें, फॉलो कर सकें, तो उसके लिए इंडिया क्या कहता है कि जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं वो फाइनेंशियल रिसोर्सेज प्रोवाइड करें ना डेवलपिंग कंट्रीज़ को, क्लीन टेक्नोलॉजीज प्रोवाइड करें। इंडिया का एक और व्यू है कि जो सार्क कंट्रीज़ हैं वो अडॉप्ट करें common position major global environmental issues पे, ताकि जो रीजन की वॉइस है उस पर ज़्यादा वेट होगा, ग्रेटर वेट होगा। ठीक है, अगर सार्क नेशन पढ़ना है तो इससे जो चैप्टर्स पहले के हैं एक बार देख लीजिए, उनके भी वीडियोस हैं, आपको सारी चीज़ें और अच्छे से क्लियर हो जाएंगी। अब एनवायरमेंटल मूवमेंट्स की अगर हम बात करें, वन और मैनी, तो बहुत we have so far looked at the way governments have reacted at the international level to the challenge of environmental degradation. मतलब यहाँ पे बात कर रहे हैं we have so far looked at the way, मतलब जिस तरीके से हम देखते हैं कि गवर्नमेंट ने कैसे रिएक्ट किया है इंटरनेशनल लेवल पे इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन को चैलेंज करने के लिए, ठीक है, जिस तरीके से एक चैलेंज है इंटरनेशनल लेवल पे एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन का, लेकिन कुछ सिग्निफिकेंट रिस्पॉन्सेज जो रहे हैं इस चैलेंज के लिए have come not from the governments but rather from groups of environmentally conscious volunteers working in different parts of the world. मतलब कि इनके रिस्पॉन्सेज किसकी तरफ से आए हैं, गवर्नमेंट की तरफ से नहीं, उन ग्रुप्स की तरफ से जो कॉन्शियस हैं, कॉन्शियस वॉलंटियर्स हैं एनवायरनमेंट के लिए, ठीक है, different parts of the world में। कुछ इनमें से वर्क करते हैं इंटरनेशनल लेवल पे, लेकिन बहुत से जो हैं इन पे वर्क कहाँ पे करते हैं, लोकल लेवल पे। तो क्लियर हुआ कि यहाँ पे ये कह रहे हैं कि जो ये रिस्पॉन्स है चैलेंज ऑफ एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन के लिए जो रिस्पॉन्स दे रहे हैं वो गवर्नमेंट ना देते हुए कौन दे रही है, अ, ऐसे ग्रुप्स जो एनवायरमेंटली कॉन्शियस वॉलंटियर्स हैं, और उसी के साथ कुछ ये वर्क करते हैं इंटरनेशनल लेवल पे, बट ज़्यादातर देखा जाता है कि ये लोग लोकल लेवल पे ही वर्क करते हैं। ये एनवायरमेंटल मूवमेंट्स बहुत ज़्यादा वाइब्रेंट मूवमेंट्स में से एक है, diverse powerful social movements across the globe today, ठीक है। It is within social movements that new forms of political action are born और री इन्वेंटेड। मतलब कि ये सोशल मूवमेंट्स के अंतर्गत रहता है कि जो new forms of political action born हो या री इन्वेंटेड हो। ये मूवमेंट रेज करते हैं न्यू आइडियाज़ को, लॉन्ग टर्म विजन्स को कि क्या किया जाना चाहिए और क्या नहीं किया जाना चाहिए, इंडिविजुअल लेवल पे भी और कलेक्टिव लाइंस के लेवल पे भी। यहाँ पे कुछ फ्यू एग्जाम्पल्स हैं ये बताने के लिए कि diversity important trait of contemporary environmental movements है, ठीक है। अब देखो, जैसे कि अगर हम फॉरेस्ट मूवमेंट्स की बात करें साउथ में, तो Mexico, Chile, Brazil, Malaysia, Indonesia, continental Africa और इंडिया, ये एक लिस्ट ऑफ फ्यू एग्जाम्पल्स है। ये फेस करते हैं इनॉर्मस प्रेशर्स। जैसे कि अगर हम बात करें जो फॉरेस्ट क्लियरिंग है थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज में, ये अलार्मिंग रेट पर है despite three decades of environmental activism. जो डिस्ट्रक्शन है वर्ल्ड्स के लार्जेस्ट, मतलब वर्ल्ड्स का last remaining rain forest has actually increased in the last decade. Minerals industry one of the most powerful form of industry है प्लानेट पे, और large number of economy of the south अब रीओपन कर दी गई हैं एमएनसीज के लिए, दैट इज मल्टीनेशनल कंपनीज के लिए, liberalisation of the global economy के थ्रू। फिर mineral industries extraction of earth, its use of chemicals, its pollution of waterways and land, its clearance of native vegetation, its displacement of communities, among other factors, ये कंटिन्यू करते हैं क्रिटिसिज्म को इनवाइट करना और resistance various part of the globe में। तो कौन सी कौन सी चीज़ें हैं इसमें? Mineral, mineral industries extraction of earth, chemical का यूज, वाटरवे और लैंड का पॉल्यूशन, नेटिव वेजिटेशन का क्लियरेंस, ये डिस और जो डिस, जिस तरीके से इन सारी चीज़ों के बाद जो कम्युनिटीज़ हैं उस जगह से चली जाती हैं, ये अदर फैक्टर्स हैं जो क्रिटिसिज्म भी लेके आते हैं और रेजिस्टेंस भी लेके आते हैं various parts of the globe से। एक जो अच्छा एग्जाम्पल है या गुड एग्जाम्पल है वो फिलीपींस का है, जहाँ पे वास्ट नेटवर्क ऑफ ग्रुप है, ऑर्गेनाइजेशंस कैंपेन करते हैं against the Western Mining Corporation that is WMC and Australia based multinational company. ठीक है, बहुत ज़्यादा अपोजिशन है कंपनी के लिए in its own country Australia, जो कि बेस्ड है एंटी न्यूक्लियर सेंटिमेंट्स पे and advocacy for the basic rights of Australian indigenous people. फिर अनदर ग्रुप ऑफ मूवमेंट्स वो होते हैं जो इन्वॉल्व करते हैं struggle against mega dam dams. आपने भी देखे होंगे हमारे यहाँ इंडिया में भी डैम्स को लेके काफ़ी ज़्यादा कभी-कभी मूवमेंट्स होते हैं उसके अगेंस्ट में। हर एक कंट्री में जहाँ पे मेगा डैम बनाया जाता है तो एक तरीके से आप क्या कर रहे हैं, इन्वायरमेंटल मूवमेंट क्या करते हैं, इसे अपोज करते हैं। To is likely to find, one is likely to find an environmental movement opposing it. Increasingly जो एंटी डैम मूवमेंट्स हैं ये प्रो रिवर मूवमेंट्स होते हैं। ठीक है, किस चीज़ के लिए? ज़्यादा सस्टेनेबल और इक्विटेबल मैनेजमेंट हो रिवर सिस्टम्स का और वैलीज का। अर्ली नाइनटीन एटीज़ में ऐसा देखा गया कि जो फर्स्ट एंटी डैम मूवमेंट है वो कब लॉन्च किया गया था, कहाँ पे? नॉर्थ में, जिसका नेम था the campaign to save the Franklin River and its surrounding area forest in Australia. और ये एक वाइल्डरनेस और फॉरेस्ट कैंपेन था as well as anti dam campaign भी रहा है ये। अभी के टाइम पे एक एक्सपर्ट है मेगा डैम बिल्डिंग में साउथ में, जो टर्की से थाईलैंड तक है, to South Africa from Indonesia to China. India में भी कुछ leading anti dam pro river movements है, जैसे कि हमने डिस्कस किया। नर्मदा बचाओ आंदोलन, ठीक है, सभी ने सुना होगा, जो मध्य प्रदेश से उन्होंने तो सुना ही होगा। नर्मदा बचाओ आंदोलन एक बेस्ट नोन मूवमेंट है, ठीक है, ये सिग्निफिकेंट है यहाँ पे। अब नर्मदा बचाओ आंदोलन अगर हम बात करें मध्य प्रदेश, गुजरात, तो इस तरीके से सभी जगह पे ये बात कही जाती है। ये सिग्निफिकेंट है ये नोट करना कि एंटी डैम और अदर एनवायरमेंटल मूवमेंट्स इंडिया में मोस्ट इंपॉर्टेंट शेयर्ड आइडिया है नॉन वायलेंस के। अब हम आते हैं रिसोर्स जियोपॉलिटिक्स पे। देखो तो रिसोर्स जियोपॉलिटिक्स किस चीज़ के बारे में है कि किसको क्या मिलेगा रिसोर्स, कितना रिसोर्स मिलेगा, मतलब कब मिलेगा, कहाँ मिलेगा और कैसे रिसोर्स दिया जाएगा। रिसोर्स कुछ की मीन्स और मोटिव्स प्रोवाइड करते हैं ग्लोबल यूरोपियन पावर एक्सपेंशन का, ठीक है। उन्होंने हमेशा, मतलब यहाँ पे इन्हें हमेशा फोकस किया गया है इंटर स्टेट राइवलरी के लिए। वेस्टर्न जियोपॉलिटिक्स क्या यहाँ पे बात की गई है कि ये सोचते हैं कि that thinking about resources has been dominated by the resources dominate कर लिए गए हैं किसके थ्रू, ट्रेड रिलेशनशिप से, war and power at the core of which were overseas resources and maritime navigation.
Since sea power itself rest करती है access to timber, naval timber supply became a key priority for major European powers from the 17th century onwards. जो क्रिटिकल इम्पोर्टेंस है इंश्योर करना uninterrupted supply of strategic resources, in particular oil, was well established both during the First World War और सेकेंड वर्ल्ड वॉर। मतलब कि फर्स्ट और सेकेंड वर्ल्ड वॉर दोनों के ही टाइम पे जो क्रिटिकल इंपॉर्टेंस थे अनइंटरप्टेड सप्लाई करना स्ट्रेटेजिक रिसोर्सेज का पर्टिकुलर ऑयल में ये इस्टेब्लिश किया गया। थ्रू आउट कोल्ड वॉर की अगर हम बात करें तो जो इंडस्ट्रियलाइज्ड कंट्रीज थी ऑफ द नॉर्थ, इन्होंने अडॉप्ट किए number of methods to ensure a steady flow of resources. ये इंक्लूड करता है deployment of military forces near exploitation sites and along sea lanes of communication. जो स्टॉकपाइलिंग ऑफ स्ट्रेटेजिक रिसोर्सेज हैं इस तरीके से, और जो एफर्ट्स हैं to prop up friendlies government in producing countries as well as support to multinational companies and favourable international agreements. Traditional western strategic thinking अभी भी कंसर्न में है विथ एक्सेस टू सप्लाईज, जो थ्रिएटेंड है सोवियत यूनियन से। यहाँ पे पर्टिकुलर कंसर्न था वेस्टर्न कंट्रोल ऑफ ऑयल का, जो कि है गल्फ और स्ट्रेटेजिक मिनरल्स में in the southern and central Africa. Cold war के बाद जब डिसइंटीग्रेशन होता है सोवियत यूनियन का, तो जो सिक्योरिटी ऑफ सप्लाई होते हैं वो कंटिन्यू किस चीज़ के लिए वरी करते हैं, continues to worry government and business decisions with regard to several minerals, in particular radioactive materials के लिए, ठीक है। हाउएवर ऑयल इंपॉर्टेंट रिसोर्स हो जाता है in global strategy. Global economy rely करती है ऑयल पे सबसे ज़्यादा ट्वेंटियथ सेंचुरी में, जो कि एज अ पोर्टेबल और इनडिस्पेंसिबल फ्यूल है। इमेंस वेल्थ एसोसिएटेड है किससे, ऑयल से। देख ही रहे होंगे आप लोग, खुद समझ में आता होगा कि कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट एज अ रिसोर्स है ऑयल, जो कि जनरेट करता है political struggles to control it. Immense wealth associated with oil generate क्या कर रहा है, political struggles to control it. और history of petroleum is also the history of war and struggle. और जो हिस्ट्री रही है पेट्रोल की, वही स्ट्रगल या हिस्ट्री रही है वॉर और स्ट्रगल की, ठीक है। Now ever is this more obviously the case than in West Asia and Central Asia. West, uh, West Asia की अगर हम बात करें स्पेसिफिकली गल्फ रीजन की, तो ये 30% of the global oil production को क्या करता है, अकाउंट्स करता है। यहाँ पे 30% ऑफ ग्लोबल ऑयल प्रोडक्शन है। फिर अगर वहीं अगर हम बात करें तो 64% of the planet's known reserves है यहाँ पे and is therefore only region है जो सेटिस्फाई और सब्सटेंशियल राइज करता है ऑयल डिमांड में, in oil demand. Saudi Arabia में भी quarter of the world's total reserve है और सिंगल लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है। इराक को नोन रिजर्व है और second only to Saudi Arabia है, ठीक है। और उसके बाद जो सब्सटेंशियल पोर्शंस हैं इराकी टेरिटरी के, ये भी फुली एक्सप्लोर्ड होने हैं। There is a fair yet to be यार are yet to be fully explored. एक फेयर चांस है कि जो एक्चुअल रिजर्व्स होंगे might be far larger. United States US मतलब कि यूरोप, जापान और बाकी जो भी हैं, increasingly India, China which consume this petroleum, ये कंसिडरेबल डिस्टेंस पे हैं इन रीजन्स से या इन रीजन के कंपैरिजन में। वाटर अनदर क्रूशियल रिसोर्स है जो रिलीवेंट है ग्लोबल पॉलिटिक्स के लिए। रीजनल वेरिएशंस और increasing scarcity of fresh water कुछ पार्ट्स में वर्ल्ड के पॉइंट करते हैं possibility of disagreement over shared water resources as a leading source of conflicts in the twenty first century. जैसा कि हम ट्वेंटी सेंचुरी में ऑयल के लिए देख रहे थे, उसी तरीके से यहाँ पे कह रहे हैं कि जो तरह-तरह के वेरिएशंस हैं और एक तरीके से scarcity of fresh water, fresh water की कमी बढ़ रही है कुछ पार्ट्स में वर्ल्ड में, ये पॉइंट आउट करता है कि अब डिसएग्रीमेंट होंगे जो शेयर्ड वाटर रिसोर्सेज हैं और ये लीडिंग सोर्स ऑफ कंफ्लिक्ट होगा ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में। कुछ कमेंटेटर्स जो हैं वर्ल्ड पॉलिटिक्स में, उन्होंने रेफर किया है वाटर वॉर्स डिस्क्राइब करने के लिए possibility of violent conflict over this life sustaining resource है, क्योंकि ये कंट्री जो रिवर्स शेयर करती हैं वो डिसएग्री करेंगी बहुत सी चीज़ों पे। और फॉर इंस्टेंस एक एक typical disagreement downstream lower riparian states objection होगा पॉल्यूशन के लिए, एक्सेसिव इरिगेशन और the construction of dams by an upstream upper riparian riparian state which might decrease or degrade the quality of water available to the downstream state. मतलब कि कंट्री जो रिवर वाटर को शेयर करती हैं ये बहुत सी चीज़ों पे डिसएग्री करेंगे। जैसे एक टिपिकल डिसएग्रीमेंट किस पे देख सकते हैं, जैसे कि पॉल्यूशन, एक्सेसिव इरिगेशन या कंस्ट्रक्शन ऑफ डैम स्टेट, ये डिक्रीज या डिग्रेड, डिग्रेड करेगा क्या वाटर लेवल डाउनस्ट्रीम स्टेट पे, ठीक है। स्टेट ने यूज किया है क्या फोर्स, क्या प्रोटेक्ट करने के लिए या सीज करने के लिए फ्रेश वाटर रिसोर्सेज को। जैसे कि अगर हम वायलेंस की एग्जांपल की बात करें तो इसमें कौन-कौन है, इजराइल, सीरिया, जॉर्डन 1950s में और 1960s में over attempts by each side, हर एक साइड से यहाँ पे अटेम्प्ट होते हैं किस चीज़ के लिए, वाटर को डाइवर्ट करने के लिए जॉर्डन से एंड यारमुक रिवर्स। और बहुत recent threats Turkey, Syria, Iraq में थे डैम्स के कंस्ट्रक्शन पे, यूफ्रेट्स रिवर पे, ठीक है। नंबर ऑफ स्टडी ये बताती हैं कि जो रिवर शेयर की जा रही हैं और बहुत सी कंट्री जो रिवर शेयर करती हैं ये इन्वॉल्व हैं मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट्स में एक दूसरे के साथ because of river water.
अब हम आते हैं the indigenous people and their rights. तो जो यहाँ पे क्वेश्चन ये है, क्या क्वेश्चन है इंडिजीनियस पीपल का? Brings the issues of environment, resources and politics together. ठीक है, यूएन डिफाइन करता है इंडिजीनियस पॉपुलेशंस को comprising the descendants of people जो इनहेबिटेड हुए हैं कहाँ से, present territory of a country at the time जब पर्सन्स डिफरेंट कल्चर या एथनिक रीजन के अराइव्ड करते हैं other parts of the world पे एंड ओवरकम देम। मतलब समझो ये बोल रहे हैं कि यूएन ने इंडिजीनियस पॉपुलेशन जो बताई है वो कौन सी है, इसमें वो डिसेंडेंट्स होते हैं पीपल्स जो क्या हुए हैं, inhabited the present territory of a country at the time when persons of a different culture और ethnic region arrived there from other parts of the world and overcame them. मतलब कि ये, अ, इनकी जगह पे कौन हुए, कोई और लोग आ गए, कोई और कल्चर और एथनिक रीजन, और फिर इन्हें क्या करना पड़ा, वहाँ से इनहेबिट करना पड़ा। इंडिजीनियस पीपल आज की डेट में रहते हैं एक कन्फर्मिटी के साथ, जो भी उनकी प्रैक्टिसेस हैं पर्टिकुलर सोशल, economic और कल्चरल कस्टम्स को लेके, जो ट्रेडिशंस हैं, देन द इंस्टीट्यूशंस जो कंट्री में हैं which they now form a part. ठीक है, in the context of world politics, world politics के कंटेक्स्ट में अगर हम बात करें तो common interest approximately 30 crore indigenous people का स्प्रेडेड है throughout the world including India. क्या ऐसा है? तो देखो 20 लाख जो इंडिजीनियस लोग हैं कॉर्डिलेरा रीजन के फिलीपींस में, 10 lakh Mapuche people of Chile, Chile and 6 lakh tribal people Chittagong hill tracts Bangladesh में, 35 lakh North American natives, 50,000 Kuna living east of Panama Canal और 10 lakh small peoples of the Soviet north. ठीक है, like other social movements indigenous people भी स्ट्रग-, स्पीक करते हैं अपने स्ट्रगल के लिए, एजेंडा के लिए और अपने राइट्स के लिए। ठीक है, और जो इंडिजीनियस वॉइसेस हैं वर्ल्ड पॉलिटिक्स में ये आती हैं कहीं ना कहीं तक और एडमिट करती हैं इंडिजीनियस पीपल को वर्ल्ड कम्युनिटी में इक्वली। इंडिजीनियस पीपल ऑक्यूपाई करते हैं कहाँ कहाँ पे हैं, तो सेंट्रल और साउथ अमेरिका में, अफ्रीका में, इंडिया में कहाँ पे, जहाँ पे इन्हें ट्राइबल्स कहा जाता है, और साउथ ईस्ट एशिया में। ठीक है, बहुत सी जो प्रेजेंट डे आइलैंड स्टेट्स हैं ओशिनिया रीजन में, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड को इंक्लूड करके, जहाँ पे इनहेबिटेड कहाँ से आए हैं, Polynesia and Melanesian Micronesian people over the course of thousand of years. ये अपील करते हैं गवर्नमेंट को कि उनकी टर्म्स पे आए, किस चीज़ पे, continuing existence of indigenous nations as enduring communities with an identity of their own, मतलब उनकी खुद की एक आइडेंटिटी हो। सिंस टाइम्स इमेमोरियल, ये एक फ्रेज है जो यूज़ किया जाता है इंडिजीनियस पीपल के लिए या इनके through all over the world, कि उनकी कंटिन्यूड ऑक्यूपेंसी को रेफर करने के लिए of the lands from which they originate. ठीक है, फिर देखो जो वर्ल्ड वाइड व्यू है या वर्ल्ड व्यू है इंडिजीनियस सोसाइटीज़ के रिस्पेक्टिव उनके ज्योग्राफिकल लोकेशन, ये स्ट्राइकिंगली सिमिलर हैं उनके अकॉर्डिंग में, मतलब लैंड और वेराइटी ऑफ लाइफ सिस्टम्स जो कि सपोर्ट होते हैं by it. Loss of land जिसका मतलब है loss of economic resource base, ये मोस्ट ऑब्वियस थ्रेट है सर्वाइवल ऑफ इंडिजीनियस पीपल के लिए। अब बात यह आती है कि क्या पॉलिटिकल ऑटोनॉमी इंजॉयड हो सकती है इनके अटैचमेंट के बाद to the means of physical survival. तो इंडिया में जो डिस्क्रिप्शन है इंडिजीनियस पीपल का, इसे शेड्यूल्ड ट्राइब्स कहा जाता है, जिसमें एटलीस्ट 8% of the population of the country है, ठीक है। कुछ एक्सेप्शन है स्मॉल कम्युनिटीज ऑफ जो कि हंटर्स और गैदरर्स होते हैं। मोस्ट इंडिजीनियस पॉपुलेशंस इंडिया में डिपेंड करती हैं सब्सटेंस, सबसिस्टेंस प्राइमरली किस चीज़ पे, कल्टीवेशन ऑफ लैंड पे, और for centuries if not millennia they had free access to as much land as they could cultivate, ठीक है। तो यहाँ पे आके आज यहाँ तक जो हमने समझा, उसके अगर हम आगे की बात करते हैं कि हमने इंडिया तक जो कि हम आए हैं, तो अगर हम आगे की बात करें तो ये सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट था ब्रिटिश कॉलोनियल रूल का। It was only after the establishment of British colonial rule that areas, है ना। ये कैसे इस्टेब्लिशमेंट हुआ, तो जो ब्रिटिश कॉलोनियल रूल, अ, ने रूल किया है उस एरिया में, जो प्रीवियसली क्या हुए, इनहेबिटेड हुए by the scheduled tribe communities were subjected to outside forces. यहाँ पे इंजॉय करते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन भी, पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन में हम देखते हैं ना शेड्यूल्ड ट्राइब्स को भी कहीं ना कहीं तक रिजर्वेशन दिया जाता है। They have not got much of the benefits of development in the country, but उन्हें ज़्यादा इतना बेनिफिट नहीं मिला है कंट्री के डेवलपमेंट की ही तरह, मतलब जितना बेनिफिट है they have not got much of the benefits of development in the country, मतलब कंट्री में जितना डेवलपमेंट हुआ है इतना यहाँ पे नहीं हुआ इनके लिए, ये हम देखते ही हैं। आज भी अगर देख लीजिए ट्राइबल एरिया में जाके इतने डेवलप्ड नहीं है वो हमारी तरह, ठीक है। इनफैक्ट इन्होंने huge cost for development पे किया है, क्योंकि ये सिंगल लार्जेस्ट ग्रुप हैं अमंग द पीपल जो डिस्प्लेस्ड होते हैं बहुत सारे डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स के कारण इंडिपेंडेंस से ही। देखा होगा कहीं पे भी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट हुआ तो इन्हें वहाँ से क्या, अब जो इंडिजीनियस कम्युनिटीज़ हैं ये नेग्लेक्ट होती हैं डोमेस्टिक और इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में, बहुत टाइम से ऐसा होता आ रहा है। 1970s में जो ग्रोइंग इंटरनेशनल कॉन्टेक्ट्स रहे हैं इंडिजीनियस लीडर्स में अराउंड द वर्ल्ड, ये क्या हुआ है यहाँ पे, aroused a sense of common concern and shared experiences. तो इस तरीके से जो एनवायरनमेंट और Natural Resources हैं, यहाँ पे जो इंडिजीनियस पीपल हैं की रोल प्ले कर रहे हैं, बट स्टिल कुछ ना कुछ चीज़ें देखने को मिलती ही हैं कि किस तरीके से इन, इन पे ध्यान नहीं दिया जाता है। World council of indigenous people form की गई थी 1975 में।
सब्सिक्वेंटली फर्स्ट काउंसिल थी ये ऑफ 11 इंडिजीनियस एनजीओ में, जिसने रिसीव किया था कंसल्टेटिव स्टेटस कहाँ पे, यूएन में, मतलब कि यूनाइटेड नेशंस में। बहुत से मूवमेंट रहे हैं ग्लोबलाइजेशन के अगेंस्ट में जो फर्दर चैप्टर में डिस्कस किए गए हैं और फोकस्ड किया गया है rights of the indigenous people में, ठीक है। ओल्ड सिलेबस के अकॉर्डिंग चैप्टर 9 है, बट आने वाले सेशंस में आपको क्लियर हो जाएगा कि हम कौन से चैप्टर में और क्या चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। और इसी के साथ आज का हमारे ये चैप्टर कंप्लीट होता है। आई होप आप सभी को बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, डाउट्स क्लियर किए हुए होंगे आपके। और देखो मेन जो हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, हमने उस पर ज़्यादा फोकस किया है, आप लोग भी इसी चीज़ पे ज़्यादा फोकस करें। और इसी के साथ इसी तरीके के और वीडियोस देखने के लिए आप हमारी वेबसाइट पर भी विजिट, विजिट कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आपको आज का सेशन बहुत अच्छा लगा है, चैप्टर कंप्लीट हो गया है, सब कुछ बहुत अच्छे से समझ आया है, तो प्लीज़ आप हमारे चैनल Step Up Academy को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ठीक है। और इतने ध्यानपूर्वक सुनने के लिए, और आई होप आप सभी ने कमेंट भी किए होंगे, बहुत सारे आंसर्स भी दिए होंगे, डाउट्स भी पूछे होंगे, तो इन्हीं सारी चीज़ों के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you everyone, ठीक है। तो ये आ गए हैं आपका धन्यवाद करने के लिए Step Up Academy की तरफ से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।